नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. 26_december_2019 को sury_grahan है और इस बार का sury_grahan बहुत ही खास है, अद्भुत है। हालांकि 2019 में 3 sury_grahan लगे थे, लेकिन सिर्फ ये वाला ही भारत में दिखेगा। आज हम बात करेंगे कि sury_grahan के समय क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन उसके पहले हम ये बता दें कि क्या कर सकते हैं। जब sury_grahan लगे सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट से दस बजकर सत्तावन मिनट तक, यानी पूरे दो घंटा चालीस मिनट का वक्त है, तो आप बैठकर इस समय मंत्र जप कीजिएगा। वैसे भी sury_grahan के समय अगर आप मंत्र जपते हैं तो वो सिद्ध हो जाता है। अब आप सवाल ये है कि मंत्र कौन सा जपेंगे। देखिए, आप जिस भी धर्म को मानने वाले हैं बस वही काम करें, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो अगर आप हिंदू धर्म के हैं तो नमः शिवाय का जप करें, आप इस समय हनुमान चालीसा का पाठ करें, गायत्री मंत्र पढ़ें या फिर रामायण वगैरह भी पढ़ सकते हैं। अब चूँकि गुरुवार के दिन ग्रहण है तो आप विष्णु सहस्त्र नाम भी पढ़ सकते हैं, तमाम पितृदोष से आपको मुक्ति मिल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या करेंगे ग्रहण के बाद। सभी कोई नहाइएगा, एक भी व्यक्ति को छोड़ना नहीं है कि नहीं नहाएंगे ठंडा है, नहीं, हर कोई नहाइए और जो भी क-, कपड़े आपने पहने हुए हैं उसे धोइएगा ज़रूर। दूसरी बात, नहाने के पानी में तुलसी के पत्ते डालकर नहाएं, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और पूरे घर में गंगे, गंगा जल का छिड़काव कीजिए। संभव हो तो पास के किसी भी मंदिर में जाके आप ग्रहण के समय जो भी उपाय करना है आप जाके कीजिए ग्रहण के बाद, या फिर आप जाके कम से कम शिवालय जाके एक दिया जरूर जलाइएगा। और इसके साथ ही ग्रहण, अ, समाप्त होने के बाद आप चाहें तो दान भी कर सकते हैं। ग्रहण लगने के पहले ही आपको तमाम खाने पीने की वस्तुओं में तुलसी के पत्ते डालकर रखना चाहिए। दूध, दही, मिठाई जो भी आपके फ्रिज में है सब में रख दें। अब हम बात करते हैं कि क्या नहीं करना चाहिए। कोई भी व्यक्ति ग्रहण के समय भोजन नहीं करेगा। अब छोटा बच्चा है, रो रहा है, कोई बीमार है, उनको दवाई समय पर देना है तो वो अलग चीज़ है, लेकिन संभव हो तो इस समय भोजन ना करें। ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए, उसके पहले कर सकते हैं। और ग्रहण के अगर आप प्रेग्नेंट हैं, आप महिला हैं या फिर आप कोई भी हैं, ग्रहण को मत देखिएगा, चाहे नंगी आंखों से ही सही या फिर चश्मा लगा कर ही, लेकिन देखना नहीं है, नहीं देखना चाहिए, ग्रहण दोष लगता है, तो जरा संभल के। और ग्रहण के समय सूर्य की रोशनी में भी मत जाइएगा, उसका नकारात्मक प्रभाव आपके शरीर पर पड़ेगा तो कहीं ना कहीं आपके भाग्य पर इसका साइड इफेक्ट हो सकता है। संभल कर रहें। अगर आप महिला हैं, आप प्रेग्नेंट हैं, तब क्या करेंगी? तब ग्रहण के दौरान, अ, ये नहीं कि सब्जी वगैरह बैठे हुए हैं काट लेते हैं, बिल्कुल भी नहीं, भूल कर भी ऐसा मत काम कीजिएगा। आपको इसमें चाकू, छुरी, कैंची कोई भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना, या कट, कटिंग वाली चीज़ नहीं करना, यहाँ तक कि छूना भी नहीं है, आप उसे दूर ही रहे तो बेहतर है, किचन मत जाइए। दूसरी बात, अब ये नहीं कि सिलाई धागा, सुई धागा ले लिए सिलाई कर रहे हैं, ये भी नहीं करना है, छूना भी नहीं है। इसलिए तो कहा जाता है जो प्रेग्नेंट है, जो महिला है, उनको संभल कर एक जगह बैठे रहना चाहिए, सोइएगा मत।
और इस समय एक पानी वाला नारियल ले लें, अपने गोद में रखें, सर पे लाल चुन्नी डाल लें और बैठ के मंत्र जपें। अगर आपके घर में कोई है तो आपको रामायण पढ़ के सुना सकते हैं, आपको सुंदरकांड पढ़ के सुना सकते हैं, या फिर कोई अगर नहीं है तो आप ऑडियो सुनिए, पर मीठी मीठी आवाज़ में, धीमी धीमी, जैसे मधुर संगीत चल रहा हो, मज़ा आ रहा हो, आनंद के पोजीशन में रहिएगा। और खुद भी मंत्र जप कर सकते हैं, वैसे भी इस समय मंत्र जपने से सिद्ध हो जाता है। साथ ही अगर आप मोबाइल और टेलीविज़न से दूर रहिएगा, मत देखिए, मत यूज कीजिए, एकदम से आनंद के साथ बैठिए, ज़ोर से मत किसी से बात कीजिए, झगड़े लड़ाई नहीं कीजिए, प्रेम से प्रभु भक्ति में रहिए, आपके बच्चे संस्कारवान और भाग्यवान पैदा होंगे। ग्रहण के बाद नहाइएगा ज़रूर, सर से नहाइएगा, सभी कपड़े को धो लेना, कोई नहाइएगा, नहा धोकर भगवान को प्रणाम करके ही भोजन कीजिएगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।